दोस्तों, आजकल सभी लोग गूगल पे का इस्तेमाल ज़रूर करते हैं। आप भी गूगल पे का इस्तेमाल ज़रूर करते होंगे। तो आप लोग गूगल पे ऐप में RuPay Credit Card को लिंक कर सकते हैं और RuPay Credit Card के माध्यम से यूपीआई के द्वारा पेमेंट कर सकते हैं। तो किस तरीक़ा से आप लोग गूगल पे ऐप में RuPay Credit Card को लिंक करेंगे और RuPay Credit Card के माध्यम से पेमेंट कैसे करेंगे, आज की इस वीडियो में आपको हम डिटेल में बताने वाले हैं। आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, लाइक करना मत भूलिएगा।
दोस्तों, आप गूगल पे ऐप को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ देखिए ऊपर में प्रोफाइल का आइकॉन दिया गया है, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए ऊपर में लिखा है RuPay credit card pay with UPI. तो आप लोग गूगल पे ऐप में RuPay Credit Card को लिंक कर सकते हैं और RuPay Credit Card के माध्यम से यूपीआई के द्वारा पेमेंट कर सकते हैं। आप यहाँ पर RuPay Credit Card पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए क्रेडिट कार्ड सेलेक्ट करने के लिए आ गया है। तो जो भी बैंक का नाम यहाँ पर दिया हुआ है, इस बैंक का आपके पास RuPay Credit Card होना चाहिए, तभी आप गूगल पे ऐप में RuPay Credit Card को लिंक कर सकते हैं और RuPay Credit Card के माध्यम से यूपीआई के द्वारा पेमेंट कर सकते हैं। यदि आपके पास एक्सिस बैंक का RuPay Credit Card है तो आप यहाँ पर एक्सिस बैंक पर क्लिक करेंगे। इसी तरीका से यदि आपके पास bank of Baroda, Canara bank, HDFC bank, Indian bank, Kotak Mahindra bank, Punjab national bank या फिर यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का RuPay Credit Card है तो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि मेरे पास पंजाब नेशनल बैंक का RuPay Credit Card है तो हम यहाँ पर पंजाब नेशनल बैंक पर क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए कार्ड फाइंड किया जा रहा है, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए जो भी आपका कार्ड नंबर है उसका लास्ट का दो अक्षर यहाँ पर शो करता है। इसके बाद आप यहाँ पर स्टार्ट पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए क्रेडिट कार्ड का डिटेल फिलअप करने के लिए आ गया है। तो जो भी बैंक का आपने RuPay Credit Card को लिंक किया है, अपने कार्ड नंबर का लास्ट का छः अक्षर यहाँ पर फिलअप करेंगे। इसके बाद नीचे में है एक्सपायरी, तो यहाँ पर आपको कार्ड का एक्सपायरी मंथ और ईयर फिलअप करना है। दोस्तों यहाँ पर बता दूं कि यदि आपके पास फिजिकल क्रेडिट कार्ड नहीं है तो काफ़ी सारे बैंक वर्चुअल क्रेडिट कार्ड भी देती है, तो आप यहाँ पर वर्चुअल क्रेडिट कार्ड का भी डिटेल फिलअप कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर कार्ड का डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर कार्ड का डिटेल फिलअप करने के बाद आप इस एरो के आइकॉन पर क्लिक करेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर बैंक की तरफ से ओटीपी आएगा और यह ओटीपी यहाँ पर ऑटोमेटिक फिलअप हो जाता है। इसके अलावा बैंक की तरफ से एक ओटीपी और आता है, यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए इसके बाद आप इस पर क्लिक कर लेंगे। अब बैंक की तरफ से जो आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आया है, आप यहाँ पर वह ओटीपी को फिलअप करेंगे। यहाँ पर बैंक ओटीपी फिलअप करने के बाद आप इस पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए आगे सेट यूपीआई पिन, तो आपको यहाँ पर यूपीआई पिन बना लेना है। जो भी आप यहाँ पर यूपीआई पिन सेट करेंगे, आप लोग इसी यूपीआई पिन के माध्यम से क्रेडिट कार्ड के द्वारा पेमेंट कर पाएंगे। चलिए हम यहाँ पर यूपीआई पिन बना लेते हैं। यहाँ पर यूपीआई पिन बनाने के बाद आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए आ गया कन्फर्म यूपीआई पिन, तो जो भी आपने यूपीआई पिन बनाया है फिर से आपको यहाँ पर टाइप कर लेना है। यहाँ पर यूपीआई पिन सेट करने के बाद आप इस पर क्लिक कर लेंगे।
दोस्तों यदि आपको इस तरीका से एरर शो करता है, समथिंग वेंट रॉन्ग, या फिर आपको इनकरेक्ट ओटीपी।
शो करता है या फिर और कुछ भी एरर शो करता है तो फिर आप लोग फ़ोन पे ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए और फ़ोन पे ऐप में rupay credit card को लिंक कर लीजिए और क्रेडिट कार्ड का यूपीआई पिन बना लीजिए। जो भी आप फ़ोन पे ऐप में rupay credit card का यूपीआई पिन बनाएंगे, आप लोग उसी यूपीआई पिन के माध्यम से गूगल पे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो किस तरीका से आप लोग फ़ोन पे ऐप में rupay credit card को लिंक करेंगे और rupay credit card का यूपीआई पिन बनाएंगे, चलिए आपको हम डिटेल में दिखाते हैं।
दोस्तों आप फ़ोन पे ऐप को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ ऊपर में देखिए प्रोफाइल का आइकॉन दिया गया है, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है link RuPay credit card on UPI. आप यहाँ पर लिंक rupay credit card पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए बैंक का नाम दिया हुआ है, तो जो भी यहाँ पर बैंक का नाम दिया गया है, इस बैंक का आपके पास रुपए का क्रेडिट कार्ड होना चाहिए, तभी आप यहाँ पर rupay credit card को यूपीआई के साथ लिंक कर सकते हैं। तो जो भी बैंक का आपके पास क्रेडिट कार्ड है, आप यहाँ से वह बैंक को सेलेक्ट कर लेंगे। चलिए मेरे पास पंजाब नेशनल बैंक का rupay credit card है, तो हम यहाँ पर पंजाब नेशनल बैंक पर क्लिक कर लेते हैं। अब दोस्तों जो भी आपका rupay credit card है उसका लास्ट का चार अक्षर यहाँ पर शो करता है। इसके बाद आप यहाँ पर प्रोसीड टू ऐड पर क्लिक कर लेंगे। अब दोस्तों देख सकते हैं यह ऐड हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए यूपीआई पिन सेट करने के लिए आ गया है और यहाँ पर आपका नाम, साथ ही जो भी ब्रांच में आपका अकाउंट है उस ब्रांच का आईएफएससी कोड यहाँ पर शो करता है। इसके बाद आप सेट यूपीआई पिन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए कार्ड का डिटेल फिलअप करने के लिए आ गया है। दोस्तों यदि आपके पास रुपए का फिजिकल क्रेडिट कार्ड नहीं है तो आप यहाँ पर रुपए का वर्चुअल क्रेडिट कार्ड का डिटेल फिलअप कर सकते हैं। काफ़ी सारे बैंक वर्चुअल क्रेडिट कार्ड भी देती है। तो जो भी क्रेडिट कार्ड का नंबर है उसका लास्ट का छः अक्षर यहाँ पर फिलअप करेंगे। इसके बाद नीचे में है कार्ड का एक्सपायरी मंथ और ईयर, यहाँ पर फिलअप करेंगे। इसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। चलिए हम यहाँ पर डिटेल फिलअप कर लेते हैं। यहाँ पर कार्ड का डिटेल फिलअप करने के बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब आपके मोबाइल नंबर पर बैंक की तरफ से ओटीपी आएगा और यह ओटीपी ऑटोमेटिक फिलअप हो जाता है। इसके बाद आप इस पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए यूपीआई पिन सेट करने के लिए आ गया है। तो जो भी आप यूपीआई पिन रखना चाहते हैं आप यहाँ पर यूपीआई पिन बना लेंगे। जो भी आप यूपीआई पिन बनाएंगे आप लोग इसी यूपीआई पिन के माध्यम से क्रेडिट कार्ड के द्वारा यूपीआई से पेमेंट कर पाएंगे। चलिए हम यहाँ पर यूपीआई पिन बना लेते हैं। यहाँ पर यूपीआई पिन सेट करने के बाद आप इस पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए आ गया कंफर्म यूपीआई पिन। तो जो भी आपने यूपीआई पिन बनाया है फिर से आपको यहाँ पर यूपीआई पिन टाइप कर लेना है। यहाँ पर यूपीआई पिन सेट करने के बाद आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। अब दोस्तों देख सकते हैं यूपीआई पिन सक्सेसफुली सेट लिखा गया है, यानी कि आपका यूपीआई पिन सेट हो चुका है। अब आप लोग क्रेडिट कार्ड के माध्यम से यूपीआई के द्वारा पेमेंट कर सकते हैं। चलिए हम डन पे क्लिक कर लेते हैं। अब दोस्तों आप फिर से google pay ऐप को ओपन करेंगे और यहाँ पर प्रोफाइल का आइकॉन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर बैंक अकाउंट पर क्लिक कर लेंगे।
अब यहाँ पर देखिए हमने जो गूगल पे ऐप में Rupay Credit Card को लिंक किया है, यहाँ पर वह शो कर रहा है। अब आप लोग गूगल पे ऐप के माध्यम से क्रेडिट कार्ड के द्वारा यूपीआई से पेमेंट कर सकते हैं। तो किस तरीका से आप लोग गूगल पे ऐप के माध्यम से क्रेडिट कार्ड के द्वारा यूपीआई से पेमेंट करेंगे, चलिए हम देख लेते हैं। आप लोग दुकान पर इस तरह का क्यूआर कोड लगा हुआ देखे होंगे, यह भारत पे का क्यूआर कोड है। इसी तरीका का आप लोग Google Pay, PhonePe, Amazon Pay, Paytm का क्यूआर कोड लगा हुआ देखे होंगे। तो आप लोग कोई भी क्यूआर कोड को गूगल पे ऐप के माध्यम से स्कैन कर सकते हैं और क्रेडिट कार्ड के द्वारा यूपीआई से पेमेंट कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर क्यूआर कोड को स्कैन कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए पेमेंट करने के लिए आ गया है, तो जितना भी रुपए आप पेमेंट करना चाहते हैं आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। जैसे कि हमें पचास रुपये पेमेंट करना है तो हम यहाँ पर पचास फिलअप कर लेते हैं। इसके बाद आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए सेलेक्ट करने के लिए आ जाएगा। तो जो भी बैंक अकाउंट को आपने गूगल पे ऐप के साथ लिंक करके रखा है यहाँ पर वह शो करता है। आप यहाँ पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए सेलेक्ट करने के लिए आ गया है। यहाँ पर देखिए लिखा है Rupay Credit Card, आप यहाँ पर Rupay Credit Card को सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आप पे पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए यूपीआई पिन फिलअप करने के लिए आ गया है। तो जो भी आपने क्रेडिट कार्ड का यूपीआई पिन बनाया है यहाँ पर वह यूपीआई पिन फिलअप कर लेंगे। यहाँ पर यूपीआई पिन फिलअप करने के बाद आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यह पेमेंट हो जाएगा। यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे। अब दोस्तों देख सकते हैं यह पेमेंट हो चुका है। आप यहाँ पर गॉट it पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ से डन पे क्लिक कर लीजिए। आप जो भी क्रेडिट कार्ड के माध्यम से यूपीआई के द्वारा पेमेंट करेंगे आप उसका ट्रांजैक्शन हिस्ट्री देख सकते हैं। इसके लिए आप नीचे स्क्रॉल कर लेंगे और यहाँ पर देखिए लिखा है शो ट्रांजैक्शन हिस्ट्री, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब जो भी आपने Rupay Credit Card के माध्यम से पेमेंट किया है यहाँ पर वह ट्रांजैक्शन डिटेल शो करता है। इसके अलावा आप लोग चेक करना चाहते हैं कि आपके क्रेडिट कार्ड का कितना बैलेंस है, कितना लिमिट बचा हुआ है, तो आप यहाँ पर प्रोफाइल का आइकॉन पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर बैंक अकाउंट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा है Rupay Credit Card, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर चेक बैलेंस पर क्लिक करेंगे। अब जो भी आपके Rupay Credit Card का यूपीआई पिन है आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। इसके बाद आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन शो करता है। सबसे ऊपर में यहाँ पर आउटस्टैंडिंग बैलेंस, तो जो भी अमाउंट आप Rupay Credit Card के माध्यम से खर्च करेंगे यहाँ पर वह अमाउंट शो करेगा। जब आपके क्रेडिट कार्ड का बिल जनरेट हो जाएगा उसके बाद आपको यह अमाउंट पेमेंट करना होगा। इसके बाद नीचे में है अवेलेबल बैलेंस, तो जो भी आपके क्रेडिट कार्ड का लिमिट बचा हुआ है यहाँ पर वह अमाउंट शो करता है। तो दोस्तों इस तरीका से आप लोग गूगल पे ऐप में Rupay Credit Card को लिंक कर सकते हैं और Rupay Credit Card के माध्यम से यूपीआई के द्वारा पेमेंट कर सकते हैं। उम्मीद है कि मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। यदि आपके मन में कोई भी सवाल है तो कॉमेंट करना मत भूलिए, आपके कॉमेंट का जवाब हम जरूर देंगे।